bjp के हर नेता ने कहा दो मई दीदी गई, लेकिन हुआ ये दो मई दीदी फिर से आ गई। लेकिन दीदी के दोबारा आने की वजह क्या बनी? नमस्कार, मैं अलीशा और आप देख रहे हैं the कंटाप। दरअसल बंगाल विधानसभा चुनाव में जीत के लिए अपनी पूरी ताकत झोंकने के बावजूद भाजपा mamta बनर्जी की अगुवाई वाले तृणमूल congress यानी tmc को सत्ता से हटाने का लक्ष्य हासिल नहीं कर पाई। इसके पीछे की वजह mamta बनर्जी की तेज तर्रार छवि, बंगाली अस्मिता, महिलाओं और अल्पसंख्यकों का tmc की ओर से बड़ा झुकाव रहा, जिसका सीधा फायदा तृणमूल को मिलता दिखा है। दरअसल tmc ने भाजपा की हिंदू वोटों के ध्रुवीकरण की कोशिश की काट करने के लिए बंगाल को चाहिए अपनी बेटी का नारा देकर महिला वोटरों को बड़े पैमाने पर अपने पाले में खींचा। ममता ने 50 महिला उम्मीदवारों को इसी रणनीति के तहत इस बार मैदान में भी उतारा था। इसके साथ ही दूसरे राज्यों से आने वाले भाजपा नेताओं के mamta बनर्जी पर सीधे हमले के मुद्दे को भुनाते हुए tmc ने स्थानीय बनाम बाहरी का दाव खेलकर बांग्ला संस्कृति, बांग्ला भाषा और बांग्ला अस्मिता के फैक्टर को हर जगह उभारा। इसी के तहत पूरे चुनावी अभियान में बंगाल की बेटी और बाहरी का मुद्दा तृणमूल ने जोर शोर से उठाया और ये दावा उसकी जीत में काफ़ी काम आया। ममता लगातार अपनी चुनावी रैलियों में कहती दिखी कि वो गुजरात के लोगों को बंगाल पर शासन नहीं करने देंगी। उनका इशारा मोदी और शाह पर था। साथ ही दूसरे राज्यों से यहां भाजपा के प्रचार के लिए आए नेता को वो लगातार बाहरी गुंडा कहकर संबोधित करती रहीं। इसके जरिए उन्होंने जमकर बंगाली कार्ड खेला। इससे खासकर महिलाओं के साथ बंगाली जनमानस का भरोसा जीतने में ममता कामयाब रहीं। इन सब के बीच भाजपा के पास ना तो मुख्यमंत्री पद का कोई चेहरा था और ना ही कोई तेज तर्रार महिला नेता जो ममता को उनकी शैली, उनके स्टाइल में ही जवाब दे पाता। इसके अलावा भाजपा की भारी भरकम चुनावी मशीनरी का अकेले मुकाबला कर रही ममता का नंदीग्राम में चुनाव प्रचार के दौरान घायल हो जाना भी निर्णायक बातों में एक रहा। mamta बनर्जी ने चोट के बावजूद व्हील चेयर से ही जिस तरह लगातार धुआंधार प्रचार किया और भाजपा नेतृत्व के खिलाफ आक्रामक हमला बोला, उससे ये छवि बनी कि घायल शेरनी ज्यादा मजबूत से मोर्चा संभाले हुए है। ऐसे में सहानुभूति यानी सिंपैथी का फैक्टर भी उनके पक्ष में गया। चुनाव प्रचार के दौरान mamta बनर्जी पर pm modi, amit shah जैसे बड़े केंद्रीय नेताओं का सीधा हमला भी उनके लिए सहानुभूति का ही काम कर गया। दीदी ओ दीदी, दो मई दीदी गई, दीदी की स्कूटी नंदीग्राम में गिर गई, इस तरह का बयान भाजपा पर ही उल्टे पड़े। बंगाल भाजपा अध्यक्ष दिलीप घोष का ममता के लिए बरमुदा वाला बयान भी महिलाओं के बीच अच्छा संदेश नहीं गया। इन बयानों को भुनाने के tmc ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। सहानुभूति कार्ड काम आया और ये ममता के पक्ष में गया। इन्हीं वजहों से नतीजा है कि लगातार तीसरी बार mamta बनर्जी ने बंगाल में सत्ता पर काबिज होने पर कामयाबी हासिल की है। ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए the कंटाप। हमारे चैनल the kantap को फेसबुक पे फॉलो करें, यूट्यूब पे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।